हेलो दोस्तों, AMROZ INSTITUTE के YouTube Channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं जीत कुमार आज आपके लिए लेके आया हूं कंप्यूटर हार्डवेयर की ही एक क्लास। दोस्तों आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। ये प्यार भरा त्योहार, खुशियों भरा त्योहार आपकी जिंदगी में और ज्यादा खुशियां लेके आए दोस्तों। लेकिन दोस्तों प्लीज होली के खुमार में एक चीज मत भूल जाना, और वो है ये मास्क, क्योंकि कोरोना वायरस को रोकने के लिए ये बहुत जरूरी है दोस्तों। तो प्लीज मास्क वियर करें और हाँ, अननोन लोगों के साथ प्लीज होली ना खेलें, क्योंकि इससे आप भी सेफ रहेंगे, आपके फैमिली मेंबर भी सेफ रहेंगे। एंड दोस्तों आप सभी को वंस अगेन हैप्पी होली।
तो दोस्तों आज हम कंप्यूटर हार्डवेयर में बात करने वाले हैं इस डिवाइस के बारे में। दोस्तों क्या ये डिवाइस आपने सीपीयू में देखी है? और अगर आपने ये डिवाइस सीपीयू में देखी है तो इस डिवाइस का नाम क्या है, या मैं ये कहूँ कि भाई इस डिवाइस का काम क्या है। तो क्या दोस्तों आपको पता है इस डिवाइस का नाम क्या है? दोस्तों इस डिवाइस का नाम है hard disk. Yes, hard disk ये आपके सीपीयू में पाई जाने वाली एक डिवाइस है। और अब हम बात करने वाले हैं कि भाई Hard Disk है क्या, या Hard Disk किसे कहते हैं, या Hard Disk का कंप्यूटर में काम क्या होता है, Hard Disk क्या है। दोस्तों Hard Disk हमारे कंप्यूटर की एक स्टोरेज डिवाइस होती है जिसमें कंप्यूटर का सारा डाटा स्टोर होता है। इसे H D means hard disk या H D D hard disk, hard disk drive नाम से भी जाना जाता है। यह एक सेकेंडरी मेमोरी है जिसे कंप्यूटर की स्टोरेज मेमोरी भी कहा जाता है। दोस्तों आपको पता है आप अपने कंप्यूटर में जितना भी डाटा स्टोर करते हो, जो भी फाइल स्टोर करते हो, जो भी मूवी स्टोर करते हो, जो भी इमेज डालते हो, वो सारा का सारा डाटा Hard Disk के अंदर जाके स्टोर हो जाता है दोस्तों। यस दोस्तों, यही है Hard Disk जो आपके कंप्यूटर के डाटा को स्टोर करता है। अब हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि Hard Disk में जो हम डेटा स्टोर करते हैं उस स्टोर डेटा को मेजर करने की यूनिट क्या है। जैसे कि अगर मैं आपको कहूँ कि टाइम को मेजर करने की यूनिट क्या है, तो आप कहेंगे सर आवर होता है, मीन्स आवर होता है, या मिनट्स होते हैं। मैं कहूँ डिस्टेंस के लिए तो आप कहेंगे सर मीटर होता है, किलोमीटर होता है। तो उसी प्रकार से जो आपकी Hard Disk होती है उस Hard Disk के अंदर जो डेटा स्टोर होता है उस डेटा को मेज़र करने की यूनिट क्या है। दोस्तों Hard Disk में स्टोर डेटा को मेज़र करने की यूनिट होती है जीबी या टीबी। जीबी मीन्स होती है गीगाबाइट और टीबी मीन्स होती है टेराबाइट।
अगर आप मार्केट में कोई भी Hard Disk परचेज करने जाते हो या आप देखो अगर आपके computer में Hard Disk हो तो वो या तो जीबी में होगी या टीबी में होगी। जीबी मतलब गीगाबाइट एंड टीबी मतलब टेराबाइट। अब हम बात करते हैं कि Hard Disk का इन्वेंशन कब और किसने किया। क्या आपको पता है दोस्तों Hard Disk का इन्वेंशन कब हुआ और किसने किया? दोस्तों Hard Disk का जो इन्वेंशन हुआ था वो 13 सितंबर 1956 में रेनॉल्ड जॉनसन ने किया। रेनॉल्ड जॉनसन ने 13 सितंबर 1956 के अंदर Hard Disk का इन्वेंशन किया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, जिसमें आता है कि Hard Disk कितने प्रकार की होती है। एक computer में यूज की जाने वाली Hard Disk दोस्तों कितने प्रकार की होती है, सोचिए। दोस्तों computer में यूज की जाने वाली Hard Disk दो प्रकार की होती है। या तो वो इंटरनल Hard Disk होती है एज वेल एज जैसे आप इमेज देख रहे हो, या वो एक एक्सटर्नल Hard Disk होती है जैसे कि आप ये देख रहे हो इमेज। दोस्तों इस इमेज पे ध्यान ना दें, Hard Disk की इमेज तो दूसरी भी हो सकती है, मतलब Hard Disk को अलग अलग कंपनीज बनाती है ना, इसलिए। तो अब हम बात करते हैं कि ये इंटरनल Hard Disk क्या होती हैं। दोस्तों इंटरनल Hard Disk computer की वो Hard Disk होती हैं जो सीपीयू के अंदर लगी होती हैं। आपके जो सीपीयू होगा, आपका जो सीपीयू होगा उसके अंदर इंटरनल Hard Disk लगी होती है। और एक होता है external hard disk. External hard disk क्या होती हैं? एक्सटर्नल Hard Disk computer की ऐसी Hard Disk होती हैं जो computer में बाहर से अटैच की जाती हैं। एंड दोस्तों आपको पता है इन Hard Disk को हम बाहर से क्यों अटैच करते हैं? स्पेशली जो एक्सटर्नल Hard Disk होती हैं दोस्तों, इनका यूज़ computer में एक जगह से दूसरी जगह पर डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए किया जाता है। लाइक मैं जैसे हम पेन ड्राइव यूज़ करते हैं ना, पेन ड्राइव का यूज़ करते हैं, भाई इधर से डाटा निकाला और दूसरी जगह ले गए। पेन ड्राइव छोटे डाटा को, कुछ जीबी के डाटा को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, लेकिन जो आपकी एक्सटर्नल Hard Disk होती है उसके अंदर बहुत सारा डाटा लाइक बीस जी बी, पचास जी बी, पाँच सौ जी बी, एक हज़ार जी बी डाटा को एक computer से दूसरे computer में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या मैं कहूँ अपने डाटा को संभाल के रख सकते हैं with the help of external hard disk. तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये छोटी सी वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बने रहें Amroz Institute के YouTube Channel के साथ। हम आपके लिए लाते रहेंगे और मज़ेदार वीडियोस। तब तक के लिए have a good day, bye bye and take care.